दोस्तो आज हम जानेंगे मध्यपरदेश राज्य का एक खुबसूरत जिला रीवा के बारे में तो दोस्तो वीडियो को अंतक जरूर देखना क्योंकि रीवा जिले की कई ऐसे रुमांचिक बाते हैं जिसे आप सायद ही जानते होंगी तो चलिए फिर चलते हैं दोस्तो रीवा की सांदार शफर में रीवा मध्यपरदेश राज्यमेश थी अपने खुबसूरत प्रयटा के स्थलों के लिए पूरे भारत में जाना जाता है रीवा शहर रीवा जिला और रीवा संभाग का मुख्यालाए भी है वही रीवा जिला तकरीबन 6,240 वर्ग किलोमीटर के छेतर में फैला हुआ है वही जंसंख्या की बात करे तो 2011 की जंगर्ना के अनुसार रीवा जिले की जंसंख्या 23,65,000 से उपर थी रीवा जिले में 1000 पुरूशों पर 930 महिलाए है वही जिले की प्रतेकाबादी 380 प्रती वर्ग किलोमीटर पर रहती है रीवा एक ऐसा छेतर भी है जहां भारत में सबसे पहले सफेद बाग की खोज हुई थी जिसे महराजा मारतन ने 1951 में की थी वही मध्य परदेश राज जकात एक मात्र शैनी की स्कुल रीवा में ही इस्थित है वही रीवा संभाग के अंतरगत चार जिले आते हैं सिंगरावली, सीधी, रीवा और सतनाव इसके अलावा रीवा जिला 11 तहसिलों में बटा हुआ है मौगंज, हुजूर, हनुमना, नईगडी, जवा, तेउथर, राइपूर करचुलियान, गूड, सिर्मौर, शेमरिया और मनगवा सामिल है वही रीवा जिला कई सारे पडोसी जिलों से भी घिरा हुआ है रीवा के उत्तर पूर्वा में इलहबाद जिला, दक्षिड में सीधी जिला और पश्चिम में सतना जिला इस्थित है रीवा जिले की कुल अबादी में 96 प्रतिसत हिंदू, 3 प्रतिसत मुसल्मान, बाकी 1 प्रतिसत अन्य समुदाय के लोग रहते है मध्य परदेश की राजधानी भोपार, रीवा से लगभग 480 किल्मीटर के दूरी पर है वहीं रीवा शहर की वाहन पंजी करण कूल, MP17 है रीवा जिले में ही, एसिया का सबसे बड़ा, अल्ट्रा मेगा सोलर पार्की स्थापित हो रहा है वहीं रीवा जिले में ही, देश की पहली वाइट टाइगर सफारी सुरू हुई थी इसके अलावा, रीवा जिले में ही, मध्य परदेश राजधा का सबसे उमुचा जलपरपात इस्तीत है वहीं रीवा जिले में, एसिया का सबसे बड़ा तलाब भी मौजूद है रीवा जिला, खासकर अपने प्राकृतिक सुन्दर्ता से भरा, गोविंगर महल के लिए भी दुनिया भर में जाना जाता है इसके अलावा, रीवा अपने बहुती जलपरपात के लिए भी पूरे भारत में मौशूर है वही रीवा मध्यपरदेश का एकलावता जिला है, जहां साट किनुमिटर के दाएरे पर चार वाटरफाल देखने को मिलता है यही कारण है कि रीवा को मध्यपरदेश का जहरनों का जिला कहा जाता है इतना ही नहीं, रिवा शहर को मध्य परदेश राज्य में तेजी से विक्सित होने वाले शहरों में गिना जाता है रिवा जी लेकी कुल साक्षारता दर 74 परतिसत है वहीं सिक्षा संस्थानों में, Government Girls PG College, रिवा इंजिर्निंग कॉलेज, वुमेंस आईटी आई, अवधेश परताप सिंग यूनिवर्शिटी, जोहालार नेहुरुक कॉलेज आफ टेकनोलोजी, महरानी लक्षमीबाई कॉलेज आफ टेकनोलोजी, स्याम साह मेडीकल कॉलेज, आईरवेदिक कॉलेज, एवं सौधामिन, इंस्टिटूट आफ नर्सिंग एंड रिसर्च, जैसे कई अन्य सिक्षा, संस्थान यहां पर इस्थित है, यहां पर बोले जाने वाली भासा है, हिंदी और बगेली अपनी पहली भासा के रूप में बोलते हैं, यहां की इतिहा इतिहास को देखे तु, रिवा कभी एक बहुत ही बड़ी रियासत हुआ करता था, कल-कल करती बिहार वं बिछया नदी के आचल में बसा हुआ रिवाश है, बगेल वंस के सासकों का राजधानी के साससा, विंद्य परदेश की भी राजधानी रही है, वहीं इस छेत्र में बगेल वंसजों के पहले कलचूरी, चंदेल और प्रतिहार वंसजों का सासन रहा है, इतिहासिक प्रदेश रिवा विस्व जगद में सफेद बागों की धर्ती के रूप में भी जाना जाता रहा है, रिवा शहर का नाम रिवा नदी के नाम पर पड़ा था, जो कि नर्मद नदी का पुराणिक नाम कहलाता है, रिवा कैसे पहुंचे, रिवा शहर का रिवा रेलवे इस्टेशन यहां का मुख्य रेलवे इस्टेशन है, यह रेलवे इस्टेशन रिवा जिले का ही नहीं, बल्कि मध्य परदेश का सबसे व्यास एवं बड़े रेलवे इस्टेशन मध्य परदिय और अपने पड़ोसी राज्यों से भी जुड़ा हुआ है जिनके जरिय आप रिवा असानी से पहुंच सकते हैं रिवा जिले में कई खूबसूरत प्रयाटा की स्थले भी मौजूद है जिसे देखने के लिए दुनिया भर से शैलानी आते हैं आईए जानते हैं रिवा के उन खूबसूरत प्रयाटा की स्थलो को जिनके बिना रिवा शहर का भ्रमड अधूरा है नमबर एक पियावन घिनोची धा रिवा से लगभग 42 किलमेटर की दूरी परिस्थित पियावन घिनोची धाम एक एतिहासी के वाम धार्मी की स्थान है प्राकृतिक की सुन्दर्ता में बसा घिनोची धाम धर्ती से लगभग 200 फीट नीचे इस्थित है यहाँ प्राकृतिक जरने का स्रेत भगवान भोले नात का 12 महिने निरंतन जलाबी से कराता है प्राकृतिक सुन्दर्ता से भर बहुती जल प्रपात मध्यप्रदेश का सबसे उचा जरना है यह जरना शेलर नदी पर बना हुआ है वह यह जरना 650 फीट की उचाई से गिरती है जो पर्याटकों को अपनी और आकर्शित करता है यह एक लोग प्रिया पिकनी की स्पोर्ट है जो रीवा से सिर्फ 72 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है नमबर 3 पुर्वा जल परपात रीवा के सबसे खूबसूरत इस्थानों में से पुर्वा जल परपात एक प्राकृतिक सुन्दर्ता से भरा 200 फीट उचा जहरना है यह खूबसूरत जल परपात रीवा से लगभग 25 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है नमबर 4 सफेद बाग की सफारी रीवा भ्रमण के दोरांग प्राकृतिक सुन्दर्ता से भरा रीवा से लगभग 27 किलोमेटर दूर मुकुनपूर सफेद बाग की सफारी घुमने जा सकते हैं मुकुनपूर सफारी रीवा की लोक प्रिय प्रेटन इस्थलों में से एक है जो सच में एक खूबसूरत इस्थान है आप यहां जरूर जाएं अगर आप एक इतिहासिक प्रेमी है तो रीवा से 66 किलोमेटर दूर देवर कुठार जरूर जाए यह पुरन तात्विक इस्थल प्राचिन बौद इस्थुपोखे साथ बताने के लिए एक महान इतिहास है जो आपको यहां मिलेगा यह प्राचिन इस्थुप लगबग 2000 साल पुराने और असोक के सासन काल से संबन्द बताये जाते है यहां पर आपको मिट्टी की इटो से बने तीन बड़े इस्थुप और 43 विभिन्न पत्थरों में से कई छोटे इस्थुप मिलेंगे जो प्रेटकों को काफी ज़्यादा अकर्शित करता है यह एक लोग प्रिया प्रेटक स्थल है जहां इस्थानियों के सास साथ आसपास के प्रेटकों का भी आगमन होता है रिवा के इन सभी खूबसूरत प्रेटक स्थलों के अलावा यहाँ पर और कई सारे खूबसूरत प्रयाटा की स्थले भी मौजूद हैं जिन में रानी तला, चचाई जल प्रपात, क्योटी जल प्रपात, रिवा का किला, गोविनगर प्लेस और तलाब, सोलर पार, उडेस्वर नाथ मंदीर, साई मंदीर, महा मिरित्युम जै मंदीर, द शिवली, यहाँ का प्रमुग दर्शन्य स्थले हैं, आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जैभाराद,